ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। इस वीडियो में जानते हैं दोस्तों S F D and B M diagram lines. S F D and B M D में दोस्तों जो डायग्राम लाइंस बनती हैं वो किस प्रकार बनाई जाती हैं। डायग्राम में जो parabola, cubic parabola, inclined and horizontal और वर्टिकल लाइन किस प्रकार होती हैं दोस्तों। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में दोस्तों लोड है और ये मिडिल में shear force and right hand side में दोस्तों बेंडिंग मोमेंट है। अब देखिए दोस्तों पॉइंट लोड्स हों तो हमें शेयर फोर्स डायग्राम में हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल लाइंस बनानी होती हैं दोस्तों, जो कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अनुसार होती हैं, ऊपर नीचे साइड में दोस्तों ये लाइनें बनाई जाती हैं। यदि अब इस शेयर फोर्स के बाद उसी पॉइंट लोड से नीचे बेंडिंग मोमेंट बनाना हो दोस्तों उसी डायग्राम में, तो इंक्लाइंड लाइन बनती है। यदि यूडीएल वर्क जो कर रहा हो दोस्तों, लोड है यूडीएल वर्क कर रहा हो, तो हमें इंक्लाइंड लाइन बनानी होती है दोस्तों शेयर फोर्स डायग्राम में। और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में दोस्तों ये parabola बनाना होता है। इसी प्रकार दोस्तों यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड हो तो यूबीएल लोड में दोस्तों हमें शेयर फोर्स डायग्राम में parabola बनाना होता है और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में हमें cubic parabola बनाना होता है दोस्तों। इस प्रकार आप देख सकते हैं लोड्स लगे हुए हैं, पॉइंट लोड, यूडीएल, यूबीएल और शेयर फोर्स में दोस्तों इनकी इन लोडों से बनने वाली हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइंस होती हैं और इंक्लाइंड लाइन यूडीएल में और parabola. इसी प्रकार बेंडिंग मोमेंट में दोस्तों inclined lines, parabola, cubic parabola बनाए जाते हैं। अब ये कैसे होते हैं दोस्तों, इन्हें देखते हैं आगे। Parabolic and cubic, cubic curves in S F D and B M D diagrams. दोस्तों parabola और ये जो क्यूबिक कर्व होते हैं ये किस प्रकार बनाए जाते हैं, इस प्रकार आप इस डायग्राम की सहायता से समझ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें यदि आपको पॉजिटिव अक्ष पर यदि जीरो से ऊपर पॉजिटिव वैल्यू मिले दोस्तों तो आप इस तरह से नीचे parabola बनाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हैं। यदि आपको इस तरह से ट्रायंगल मिले, लेफ्ट हैंड साइड में ट्रायंगल है जो दोस्तों, तो उसका नीचे बीएमडी में दोस्तों parabola बनेगा इस तरह का। और इसके राइट हैंड साइड में दोस्तों प्लस ट्रायंगल है, इसका parabola बनेगा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में जो नीचे बना हुआ है इसके। इसी प्रकार दोस्तों ये चारों डायग्राम में या तो पॉजिटिव आपको वैल्यू ऊपर की साइड मिलेगी या नेगेटिव वैल्यू मिलेगी दोस्तों, तो ट्रायंगल बनेगा शेयर फोर्स डायग्राम में SFD में। तो उनका दोस्तों बेंडिंग मोमेंट डायग्राम parabola इस प्रकार जोड़ा जाता है। अब इसे जो दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड में है एंड पर, लेफ्ट हैंड साइड में बिल्कुल पॉजिटिव ट्रायंगल के दोस्तों ये parabola कॉनकेव डाउन parabola है दोस्तों। इसी प्रकार और जो राइट साइड में है दोस्तों पॉजिटिव ट्राइंगल के, इसको कॉनकेव अप parabola के नाम से जाना जाता है दोस्तों। ये डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग स्लोप से भी आप समझ सकते हैं, जैसा कि आपको पिछली वीडियो में बनाया गया है, बताया गया है, आप जान सकते हैं, समझ सकते हैं, पिछली वीडियो दोबारा देख सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों ये डायग्राम बनते हैं। यदि अब आप सोचिए ऑलरेडी डायग्राम में शेयर फोर्स में ही parabola बन रहा हो तो उसे आप बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में किस प्रकार parabola बनाएंगे दोस्तों, cubic पैराबोलाज कैसे होते हैं चलिए जानते हैं। Concavity of cubic curves in B M D S F D में दोस्तों इस प्रकार जैसा आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में जो डायग्राम बना हुआ है ये ट्राइंगल ये दोस्तों वो जो ऊपर था ट्राइंगल सेम उसको parabola में कन्वर्ट कर दिया गया है, या तो कॉनकेव डाउन या कॉनकेव अप, कॉनकेव अप, ये दो प्रकार से parabola बन सकता है दोस्तों शेयर फोर्स डायग्राम में। तो आप पॉजिटिव लेफ्ट हैंड साइड में देख रहे हैं, इसके नीचे दोस्तों हमें बीएमडी में ये cubic parabola बनाना होगा दोस्तों। ये ऊपर के parabola है जो डायग्राम में SFD में दोस्तों, और नीचे cubic parabola है। इस प्रकार आप देख सकते हैं पॉजिटिव राइट हैंड साइड में पॉजिटिव ट्राइंगल है दोस्तों, इस पे parabola बने हुए हैं, तो इसका नीचे बीएमडी में cubic parabola इस प्रकार बनेगा दोस्तों। ये माइनस प्लस के आप ये चारों देख सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों यदि आपको कहीं भी समस्या आ रही हो डायग्राम बनाने में तो आप इन डायग्रामों से आसानी से parabola, cubic parabola draw कर सकते हैं दोस्तों। अब इनको समझने के लिए आपको और एक एग्जांपल देते हैं दोस्तों, जिससे आपको इन्हें समझने में आसानी हो। इस डायग्राम में दोस्तों जो आपको सर्किल बना दिखाई दे रहा है लेफ्ट हैंड साइड डायग्राम में, इसमें आप नंबर देख लीजिए एक दो तीन चार, इस प्रकार नंबर डले हुए हैं दोस्तों। अब इसी को आप शेयर फोर्स डायग्राम की तरफ ले चलते हैं। राइट हैंड साइड में जो डायग्राम है दोस्तों इस प्रकार ट्राइंगल शेयर फोर्स में ही बनते हैं, पॉइंट लोड लगता है तो उस टाइम किस प्रकार आप इनको ड्रा कर सकते हैं, parabola में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसा आप समझ सकते हैं इस डायग्राम में हमने एक्स और वाई एक्सिस दोनों बनाए हैं पॉजिटिव नेगेटिव में दोस्तों। तो हमें जो वैल्यू नेगेटिव में प्राप्त होगी वो हमने नीचे और पॉजिटिव में वैल्यू जो प्राप्त होगी ऊपर ट्रायंगल बना दिया दोस्तों। इस प्रकार हम इसे समझ सकते हैं। अब इनका नंबर देख लीजिए दोस्तों, सीक्वेंस आपने देखा सर्किल में एक दो तीन चार जो एक चक्कर मार रहे हैं डायरेक्ट बने हुए हैं दोस्तों, लेकिन इस ट्राइंगल में एक के बाद दो दे, देखिए दोस्तों, एक पॉजिटिव ऊपर की साइड में लेफ्ट हैंड साइड में, तो दो नंबर राइट हैंड साइड में नेगेटिव है दोस्तों। इसी प्रकार पॉजिटिव तीन नंबर राइट हैंड साइड में ट्राइंगल है दोस्तों, तो इसका अपोजिट चार नंबर नेगेटिव साइड में ट्राइंगल है दोस्तों। इस प्रकार इन डायग्रामों को आप याद रख सकते हैं, इससे आपको उन पिछले डायग्रामों को बनाने में आसानी होगी, इससे आप समझ सकते हैं दोस्तों। यदि आपको मान लीजिए नंबर तीन जो आपको ट्रायंगल नजर आ रहा है दोस्तों, शेयर फोर्स डायग्राम में नंबर तीन ट्रायंगल बना हुआ है। इस नंबर तीन डाय इसका डायग्राम बनाना है दोस्तों, हमें parabola बनाना होगा तो नंबर तीन इस प्रकार बनेगा जैसा कि आप इस सर्किल में देख रहे हैं, जो कि ये parabola parabola होगा नंबर तीन पर। इस प्रकार दोस्तों इन डायग्रामों की सहायता से आप आसानी से parabola और cubic parabola बना सकते हैं दोस्तों। cubic parabola के लिए हमने आपको बताया था parabola कॉनकेव अप या कॉनकेव डाउन हो तो दोस्तों उनके सिर्फ एक ही प्रकार के cubic parabola बनते हैं, जैसा कि पिछले डायग्राम में आपको दिखाया था। दोबारा दिखाते हैं दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, concavity of cubic curves in BMD में जो दोस्तों ये आपको शेयर फोर्स डायग्राम में parabola मिलेंगे कॉनकेव अप या कॉनकेव डाउन, तो हमें दोस्तों सिर्फ एक ही cubic parabola से काम चलाना पड़ता है और ये एक ही प्रकार का cubic parabola बनता है दोनों के लिए दोस्तों। आप देख सकते हैं इस डायग्राम से। इस प्रकार आप सभी प्रॉब्लमों को सॉल्व आसानी से कर सकते हैं, ये आपकी बहुत मदद करेंगे। और एडवांस टेक्निक के लिए भी हम अगली वीडियो ज़रूर बनाएंगे आपके लिए, वो वीडियो भी चेक करें। ये कंटेंट हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड कराया जा रहा है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, फोटोकॉपी करा सकते हैं दोस्तों। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, like share करते रहें दोस्तों, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे। जो दोस्त इस कंटेंट की फीस देने में समर्थ हैं वो हमें दिए हुए नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं। ये नंबर दोस्तों व्हाट्सएप नंबर है और पेमेंट नंबर पेटीएम या यूपीआई से आप हमें इस नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।